Hello everyone, hope you all are doing good. तो आज मैं आपके लिए एक और मॉक टेस्ट लेके आई हूँ साइंस का, और आज का जो मॉक टेस्ट है वो the most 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 important है। ठीक है जी, इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, मिस मत करना, क्योंकि इसमें से जो क्वेश्चंस हैं वो एसिड्स एंड बेसिस से रिलेटेड है, और आपको पता है एसिड और बेसिस PSTET का बहुत ही फेवरेट टॉपिक है। ठीक है जी, साइंस का, और ये टॉपिक बहुत बार पूछा जाता है और बहुत ही मतलब क्रिटिकल से क्वेश्चंस आते हैं, उसी अकॉर्डिंग मैं क्वेश्चंस आज लेके आई हूँ। ठीक है जी, तो मिस मत करना। And let's start with the first question. तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि कुछ एसिड्स हैं जो स्ट्रॉन्ग होते हैं, ठीक है जी, कुछ एसिड्स हैं जो वीक होते हैं। तो पहले तो स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड क्या होता है? स्ट्रॉन्ग एसिड वो होते हैं जो आयोनाइज कर जाते हैं, कंप्लीटली आयोनाइज हो जाते हैं, राइट। तो वीक होते हैं जो कंप्लीटली आयोनाइज नहीं होते, राइट। तो उन्होंने ये चीज़ बोली कि कुछ एसिड स्ट्रॉन्ग होते हैं और कुछ वीक होते हैं। ये जो स्ट्रेंथ होती है एसिड की डिपेंड करती है कि जब ये एसिड को पानी में डाला जाता है तो कौन से आयंस प्रोड्यूस होते हैं। तो हम सबको पता है बात एसिड की है घूम फिरा के, तो एसिड कौन से आयंस देता है हमें? H पॉजिटिव आयंस। और अगर बेस की बात हो तो बेस हमें क्या देता है? OH माइनस, मतलब हाइड्रोक्सिल आयंस। तो अभी एसिड की बात की गई है कि जब भी एसिड को पानी में डालोगे तो कौन से आयंस बाहर निकलेंगे? Hydrogen ion. So your B option is the correct answer. ठीक है जी, मतलब स्टेटमेंट वैसे ही बढ़ा चढ़ा के लिखी हुई है। The thing is they are asking about the acids. ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। और अगर आपको अभी भी कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो आप मेरी प्रीवियस वीडियोस जाके चेक कर सकते हो, एसिड एंड बेस टॉपिक सारे नोट्स मैं प्रोवाइड कर चुकी हूँ ऑलरेडी। ठीक है जी, now comes to the next question. अब ध्यान से पढ़ना, ठीक है। HCl मतलब hydrogen chloride, when in the pure form, जब HCl प्योर फॉर्म में होता है तो कभी भी एसिडिटी, लिटमस टेस्ट होता है, लिटमस टेस्ट के में क्या होता है, जो एसिड होते हैं वो ब्लू टू रेड टर्न हो जाते हैं, और जब बेस की बात आए तो रेड टू ब्लू होते हैं, राइट। बट जो HCl है ना वो प्योर फॉर्म में जब भी होता है कभी भी लिटमस टेस्ट शो नहीं करता, बट हमेशा ब्लू टू रेड हो जाता है जब भी उसको पानी में डालो। ये क्या रीज़न हुआ कि वैसे तो वो एसिडिटी शो नहीं करता, लिटमस टेस्ट शो नहीं करता, बट फिर भी वो क्या है, रेड टू ब्लू हो जाता है, बट जब उसको पानी में डालो सिर्फ तब, वैसे नहीं शो करता वो। तो सबसे पहले it doesn't produce H positive ions in the pure form, it doesn't produce H positive ions when dissolved in water. ठीक है, H positive when dissolved in water, ऐसा तो है नहीं, एसिडिटी शो नहीं करता, लिटमस शो नहीं करता, वैसे तो वो ब्लू टू रेड हो रहा है, ठीक है, तो पानी में मतलब डिजोल्व भी हो गया तो भी चेंज हो रहा है। प्योर एच सी एल बेस की तरह नहीं जी, बात एसिड की हुई है यहाँ पे, तो एच सी एल वैसे भी एसिड ही है, hydrochloric acid. Dissolved H C L turn blue to red क्योंकि वाटर इम्प्योर है, नहीं जी, क्योंकि वो एच पॉजिटिव आयंस प्रोड्यूस नहीं करता जब वो प्योर फॉर्म में होता है। याद रखना, क्वेश्चन सारा सही है, प्योर फॉर्म दे दिया उन्होंने, तो क्वेश्चन में ही आंसर था, क्योंकि कभी भी वो प्योर फॉर्म में क्या है, हमें एच पॉजिटिव आयंस नहीं देता। I hope this is clear. Next question, तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इंपॉर्टेंट है और पेपर में पूछा जाता है, ठीक है जी। तो पहले मैं आपको बता दूं कि इसके ऑप्शंस पर मत जाना, ठीक है जी, ऑप्शंस ऊपर नीचे हो सकते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़ा गड़बड़ है, तो ऑप्शंस पे मत जाना। द थिंग इज कि आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। मैच द कॉलम हमने करने हैं तो अभी हम कर देते हैं। Citric acid, formic acid, malic acid and tartaric acid, तो उनके सोर्स के साथ आपको इसको मिलाना है। तो हमें देखिए पहली सीधी सी बात है, सिट्रिक क्या होता है, खट्टा, ठीक है, जूसी फ्रूट्स जो होते हैं, सिट्रस फ्रूट्स जो होते हैं, तो यहाँ पे जूसी फ्रूट कौन सा है, लेमन, नींबू, खट्टा, ठीक है जी। तो सिट्रिक एसिड किस में पाया जाता है, लेमन में पाया जाता है। दिस इज क्लियर। अब आते हैं नेक्स्ट, फॉर्मिक एसिड। तो फॉर्मिक एसिड मैंने आपको पूरा टेबल क्लियरली नोट्स में करवाया था। फॉर्मिक एसिड किस में पाया जाता है, चींटी की डंक में, दैट इज एंट स्टिंग, तो सेकंड का पी हो जाएगा। नेक्स्ट मैलिक एसिड और टार्टेरिक। टार्टेरिक मैंने टी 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 से याद कराया था, टार्टेरिक इज टैमरिंड और बचा हमारे पास मैलिक, दैट इज एप्पल, ठीक है जी। तो ये हो गया हमारा match the column, simple as that, ठीक है। अगर आपको ऑप्शंस पता है, टेबल याद है आपको जो मैंने नोट्स में करवाया था, बहुत बार रिपीट करवाया है मैंने, ठीक है जी, अगर आपको वो याद है, कंसेप्ट क्लियर है, तो फटाफट मैच हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्यान से देखना अब ये क्वेश्चन भी। H C L acid, hydrochloric acid की बात हुई है, एच सी एल फिर से हमें पता है हमारे पेट में एच सी एल बनता है, एसिड बनता है, ठीक है जी, एसिडिटी होती है to digest the food. Still इसको कभी भी ऑर्गेनिक एसिड नहीं माना जाता, क्यों? ठीक है, क्योंकि ये कार्बन एटम्स नहीं देता, क्योंकि ये कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं शो करता, क्योंकि ये एच पॉजिटिव आयंस प्रोड्यूस नहीं करता पानी में। तो पहली चीज़ तो देख लो, पहले ही बोला गया कि ये एसिड है बट ऑर्गेनिक नहीं है। ऑर्गेनिक के फीचर्स पूछे हैं उन्होंने। ऑर्गेनिक में देखो, जो ऑर्गेनिक होता है ना, वो हमेशा तीन चीज़ें शो करेगा, याद रखना। पहले वो हमेशा एच पॉजिटिव आयंस देगा, ठीक है। दूसरा, वो कार, उसमें कार्बन एटम्स भी होंगे। तीसरा, वो कार्बोक्सिलिक ग्रुप शो करेगा, ठीक है। और इसने क्या बोला, it doesn't have carboxylic group, जबकि नॉट कंसीडर्ड एज ऑर्गेनिक, क्योंकि ये C O H group show नहीं कर रहा, ठीक है जी। और इसमें क्या है, कार्बन एटम्स भी नहीं है, और इसमें क्या है, एच पॉजिटिव आयंस भी नहीं है। इन्होंने बोला कि सब कुछ है, एच सी एल है, स्टमक में प्रोड्यूस होता है, पर फिर भी इसको ऑर्गेनिक क्यों नहीं मानते, क्योंकि ये हमें कार्बोक्सिलिक ग्रुप नहीं शो कर रहा, ठीक है जी। I hope this is clear. Next question, ध्यान से देखना, स्टेटमेंट बड़ी है बट बहुत इजी है। Man goes door to door posing as a goldsmith. एक बंदा है, ठीक है, घर घर जा रहा है, गोल्ड स्मिथ है वो, ठीक है जी, सोने के गहने बनाता है, ज्वेलरी वगैरह। He promises to bring back the glitter on a dull gold ornament. उसने प्रॉमिस किया, ठीक है, एक वुमेन को कि अगर तुम्हारे पास मतलब जैसे कोई बैंगल्स है पुरानी सोने की, तो उसका अगर रंग फेड हो गया है तो मुझे दो, मैं उसको चमका दूंगा, ठीक है। एंड अनइंस्पेक्टेड वुमेन, उसने क्या किया, गोल्ड बैंगल्स दे दिए उसको, और उसने क्या है, एक पर्टिकुलर सोल्यूशन में उसको डिप कर दिया गोल्ड बैंगल्स को। बैंगल्स फिर से शाइन करने लगे बट उनका वेट कम हो गया, तो वो सोल्यूशन कौन सा होगा? तो सिंपल सा इसका आंसर है जी एक्वा रीजिया। एक्वा रीजिया क्या होता है? दो चीज़ों का सोल्यूशन होता है, H C L and nitric acid, right. And किस रेशो में होता है वो? वन रेशो थ्री में डिवाइड हो जाता है, जिस वजह से जो गोल्ड और ये, ये जो एक्वा रीजिया है ना, किस चीज़ में काम आता है? प्लैटिनम और गोल्ड को प्योरीफाई करने के लिए, याद रखना। गोल्ड प्लैटिनम जहां भी आ जाए और वेट रिड्यूस हो जाए, आंसर उसका एक्वा रीजिया ही होगा, क्योंकि वो वन रेशो थ्री में डिवाइड हो जाता है। H C L ratio H N O three, ठीक है, hydrochloric acid and nitric acid. इसका आंसर है aqua regia. I hope this is clear. Next question, identify the set of oxides form acids, ठीक है, ऑक्साइड्स देखने हैं। When dissolved in water and ये एसिड रेन भी कॉज करते हैं, तो कौन से हैं ये? C O S O two N O, N A two O M G होते, हाँ तो हमें पता है sulphuric acid, nitric acid, carbon dioxide, तीन ऐसे ऑक्साइड्स हैं जो एसिड रेन प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, एसिड रेन के मेन कारण है। तो इसका सीधा सा आंसर है C O two, S O two and N O two. I hope this is clear. Next question, ध्यान से देखना अब ये भी, रवि आइडेंटिफाइड चूना, चूना स्लेक्ड लाइम जो हम कई बार सड़कों पे भी डालते हैं, वो वाइट कलर का जो होता है, वेलकम लिखने के लिए यूज़ करते हैं, उसको चूना बोलते हैं। मोस्टली वो पान की शॉप पे देखा गया है क्योंकि पान बनाते टाइम वो चूना यूज़ किया जाता है, ठीक है। Because he was taught in his science class that a substance is a base if it, तो उन्होंने बेस के फीचर्स पूछे हैं कि बेस, एक चीज़ को हम बेस तभी बोलते हैं जब उसमें क्या-क्या होगा। तो बेस सबसे पहले रेड लिटमस को ब्लू करता है, बिल्कुल सही है, ठीक है। एसिड करेगा ब्लू टू रेड, बेस हमेशा रेड टू ब्लू करेगा। सोपी टच होता है, बिल्कुल सही है। बिटर टेस्ट होता है, बिल्कुल सही है। So all of the above is the correct answer. Means वो बेस तभी बोला जाता है जब वो सोपी touch they, red to blue litmus change करे और उसका बिटर टेस्ट हो, कड़वा टेस्ट हो, तो सारे फीचर्स बेस के हैं तो हम उसको बेस ही बोलेंगे, right. I hope this is clear. Next question, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट बेसिस को लेके गलत है? ठीक है, bases produce H C L in water, बिल्कुल सही है। देखो ओ एच माइनस वो देते हैं, हाइड्रोक्सिल आयंस देते हैं, बिल्कुल सही है। इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं सोल्यूशन फॉर्म में, बिल्कुल सही है। All bases don't have bitter taste, ये भी बिल्कुल सही है। Alkalis are bases that are not soluble, अरे बाबा अल्कलीज को ही तो वाटर सॉल्यूबल बेस बोलते हैं, तो यहाँ पे बोल दिया अल्कलीज ही सॉल्यूबल नहीं है, तो ये तो गलत बात है, ठीक है जी, ये नहीं होगा क्योंकि वाटर सॉल्यूबल बेसिस को ही अल्कली बोलते हैं और उन्होंने बोला कि नॉट सॉल्यूबल, तो ये तो गलत बात हुई। इनकरेक्ट पूछा तो C option is the correct answer कि सी वाला गलत है, अल्कली सॉल्यूबल होते हैं, ठीक है, they are water soluble bases. Next question, फिर से ध्यान से देखना, मतलब एक तरह घुमा फिरा के एक ही चीज़ है कि क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, अलग-अलग टाइप्स में आए हुए हैं, छोटे-छोटे कंसेप्ट से क्वेश्चन आए हुए हैं। द थिंग इज कि आपको वो कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, right. Next, out of the following all except one similarity between acid and base बतानी है हमने। Pick the one that distinguish a base from the acid, ठीक है, मतलब एसिड और बेसिस में बहुत सारी सिमिलैरिटीज होती हैं, आप बताओ इनमें से कौन सी सिमिलैरिटी नहीं है। तो पहले तो हम देख लेते सिमिलैरिटी कौन सी है, जो बचा वो सिमिलर नहीं है, राइट। कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, तो देखिए एसिड और बेस दोनों ही इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, राइट। लिटमस टेस्ट ये नहीं होगा क्योंकि देखो लिटमस एसिड तो ब्लू टू रेड करता है और बेस रेड टू ब्लू करता है, ठीक है, ये डिफरेंस है, करेक्ट आंसर यही है, ठीक है। Next, evaluation of hydrogen with metals, तो दोनों में ही एच पॉजिटिव आयंस मिलते हैं। कहने का मतलब एसिड में एच पॉजिटिव आयंस मिलते ही मिलते हैं और कुछ बेसिस होते हैं वो भी एच पॉजिटिव आयंस देते हैं, कुछ को होते हैं, ठीक है, सारे नहीं बोला।
कोरोसिव इन नेचर तो दोनों ही कोरोसिव होते हैं नेचर में, तो ये सिमिलैरिटीज हो गई। और डिफरेंट क्या था? लिटमस टेस्ट, जो हमारा करेक्ट आंसर है। I hope this is clear. देखिए अब छोटी छोटी प्रॉपर्टीज़ है, ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं है जो मैंने छोड़ा हो या नोट्स ना दिए हो। अगर आपने वो पढ़ा है, वो समझा है, तो ये करना तो बहुत ईजी है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा लिविंग बीइंग इंडिकेटर का सोर्स नहीं है? ठीक है, एक होते हैं नेचुरल इंडिकेटर्स, एक होते हैं आर्टिफिशियल, राइट। नेचुरल क्या होते हैं? जो नेचर में मिलते हैं, जैसे टर्मेरिक हो गया, चाइना रोज हो गया, लीचेंस हो गए, बट लोटस कोई भी क्या है, इंडिकेटर नहीं है। वही पूछा गया इंडिकेटर कौन सा नहीं है, लोटस कोई इंडिकेटर नहीं है। ठीक है जी, फ्लावर ज़रूर है बट ये इंडिकेटर नहीं है, बाकी सारे इंडिकेटर्स हैं। नाउ अब ध्यान से देखना, क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, अगर ध्यान से पढ़ा हो, सारे इंडिकेटर्स याद हो। ठीक है जी, इंडिकेटर्स होते हैं जो एसिड में जाके कोई और कलर देते हैं और बेसिस में कोई और कलर देते हैं। सो, इनमें से कौन सा ऐसा सिंथेटिक इंडिकेटर है जो रेड होता है बेसिक में और येलो हो जाता है एसिड में जाके? ठीक है, तो क्या है, ध्यान से देखते हैं। उन्होंने बोला बेस में वो रेड है और एसिड में वो क्या है, येलो है। तो अगर देखा जाए मिथाइल ऑरेंज और मिथाइल रेड, ये दोनों ही एसिड में रेड होते हैं और बेस में येलो होते हैं, तो ये तो नहीं होगा, राइट। और फिनोल्फथलीन एसिड में जाके क्या होती है, कलरलेस, बेस में जाके क्या हो जाती है, पिंक। तो इसमें से तो कलर ही नहीं है पिंक, बचा क्या, phenol red. Phenol red is your correct answer कि ये एसिड में जाके येलो होती है और बेस में जाके, सॉरी एसिड में येलो एंड बेस में रेड हो जाती है। I hope this is clear. अगर आपको इंडिकेटर्स याद हैं तो ये आंसर्स तो आपको एज इट इज याद होंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये देख लो, लास्ट क्वेश्चन है हमारा, पर ये भी इंडिकेटर्स से ही है और इंडिकेटर्स टॉपिक ही बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो कौन सी चीज़ एसिड में डालोगे क्या चेंज होगा और बेस में डालोगे क्या चेंज होगा। तो पहले टर्मरिक, हल्दी की बात करते हैं, नेचुरल इंडिकेटर है ये, तीनों ही नेचुरल इंडिकेटर है। पहले तो देख लेते हैं टर्मरिक। जो टर्मरिक है एसिडिक में येलो होता है, बेस में जाके वो क्या हो जाता है, ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, बता देती हूँ। एसिडिक में वो येलो होता है और बेस में जाके वो रेड हो जाता है। तो रेड पी ऑप्शन कहाँ पे रेड, पहले दो में, बाकी तो काट दो, ए और बी बचा। चाइना रोज, तो चाइना रोज में क्या होता है, चाइना रोज बेस में तो ग्रीन है और एसिडिक में क्या हो जाता है, चाइना रोज हमेशा पिंक। ठीक है जी। और मिथाइल ऑरेंज अभी बता के हटी मैं आपको, एसिडिक में क्या होता है रेड और बेसिक में क्या हो जाता है येलो।
ठीक है जी, तो कहाँ पे है correct option? B option is your correct one, red, pink and yellow. I hope this is clear and आज की वीडियो आई होप आपके लिए यूज़फुल होगी, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट थे एंड I really wanted कि मैं आपसे शेयर करूँ ये क्वेश्चंस, ठीक है जी, ताकि आपको पता लगे कि आपके कितने कंसेप्ट क्लियर हैं, आपको कितना अभी तक समझ आया है जितना आपने पढ़ा है। ठीक है जी, तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर आपको फिर भी कोई डाउट रहता है या आपके कितने आंसर्स सही थे। ठीक है जी, and I hope this video is useful for you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो then please don't forget to like and subscribe my channel. Thank you very much.